हेलो दोस्तों, मैं प्रशांत आप सभी का अपने YouTube channel equity to community में स्वागत करता हूं। तो आज मैं आपको इस वीडियो में बहुत ही क्रूशियल टॉपिक के ऊपर बताने जा रहा हूं। तो आज यहां पे हम डिस्कस करेंगे कि कब हमें बाई नहीं करना है और एट द सेम टाइम कब हमें SELL नहीं करना है। मोस्टली लोग आपको बताते हैं कि कब आपको BUY करना है और कब आपको SELL करना है, लेकिन ये भी इक्वली इंपॉर्टेंट है कि कब हमें बाइंग अवॉइड करना है और कब हमें सेलिंग अवॉइड करना है। अगर आप ये चीज़ सीख लेते हैं तो काफ़ी हद तक आप लॉसेस को अवॉइड कर पाएंगे, फिर आपका ट्रेड का जो एक्यूरेसी लेवल है वो अल्टीमेटली इंक्रीज हो जाएगा, फिर आप अपने ट्रेड से बेहतरीन रिटर्न निकाल सकते हैं। इसलिए हमें ये भी सीखना जरूरी है कि कब हमें बाइंग और सेलिंग को अवॉइड करना, उसके बारे में हम इस वीडियो में बात करने जा रहे हैं। चलिए देखते हैं। तो यहाँ पे हम चार्ट पे आ गए और ये चार्ट देख सकते हैं बजाज फिनसर्व का डेली चार्ट है। तो यहाँ पे आप कोई भी टाइम फ्रेम का इस्तेमाल कर सकते हैं, जिस भी टाइम फ्रेम में आप ट्रेडिंग करते हैं उस टाइम फ्रेम में आप इस स्ट्रेटजी का इस्तेमाल करते हुए आप बाइंग या फिर सेलिंग को अवॉइड कर सकते हैं, जहां पे भी हमें प्योर कंफर्मेशन नहीं मिलेगा। तो सबसे पहले अगर आप इस चार्ट पैटर्न को देखिए तो प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आ रहा है और लगभग आपका एक सपोर्ट का फॉर्मेशन किया है और उसके करीब यहाँ पे देख सकते हैं ये तीन कैंडलस्टिक मिलके एक पैटर्न बनाया है, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ये आपका बना है मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न। देख सकते हैं ये पैटर्न बना है और ये आपका थ्री कैंडलस्टिक पैटर्न होता है। और ये हमें क्या इंडिकेशंस देता है, ये हमें पॉजिटिव इंडिकेशंस देता है। जनरली लोग क्या करते हैं, इसके लो को मार्क कर लेते हैं, लो आपका एसएल के रूप में काम करता है और इसके हाई को मार्क कर लेते हैं। अब जैसे ही प्राइस इसके हाई के ऊपर निकलता है वो क्या करते हैं, यहाँ पे बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर सकते हैं। तो देखिए जैसे ही आपका यहाँ पे प्राइस इसके हाई को ब्रेक करके ऊपर निकला, बहुत सारे लोग क्या करेंगे, यहीं पे वो बाय पोजीशंस इनिशिएट करेंगे और जो भी लोग यहाँ पे बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे उसके बाद प्राइस आपका नीचे आया और आपका एसएल यहाँ पे इसने आसानी से हिट कर दिया है। फिर प्राइस आपका और नीचे साइड की तरफ गया, अल्टीमेटली ऊपर गया है, लेकिन उससे पहले अच्छा खासा गिरावट दिखाया है, यानी जो भी लोग जहां पे भी स्टॉप लॉस रखेंगे उन सबको हिट कर दिया है। यानी एनी how इस पैटर्न के बेसिस पे अगर आप कोई पोजीशंस लेते हैं तो आप प्रॉफिट नहीं बना सकते हैं। तो यहाँ पे हम इस तरह का मूव से हम कैसे बच सकते हैं वो यहाँ पे हमें सीखने की जरूरत है, वो थोड़ा सा आपको समझना होगा।
तो सबसे पहले ये जो पैटर्न है इसके बेसिस पे हमने हाई को मार्क कर लिया और हमने लो को मार्क कर लिया। लोएस्ट पॉइंट मेरा क्या काम करेगा, एसएल के रूप में काम करेगा। ये काफ़ी हद तक सही है, ऐसे ही हम लोग इसका इस्तेमाल करते हैं। लेकिन यहाँ पे हमें प्राइस एक्शन की भी ज़रूरत है, यानी हमें कंफर्मेशन भी चाहिए। यहाँ पे क्या हुआ, उससे प्रीवियस कैंडल क्लोजिंग हमें यहाँ पे दिया, उसके बाद डायरेक्ट गैप अप ओपन हुआ है और आपका इसके हाई के ऊपर ओपन हुआ है। तो जैसे इसके हाई के ऊपर ओपन हुआ है, हम ओपन होते ही बाई साइड की तरफ नहीं टूट पड़ेंगे, हम कंफर्मेशन के लिए वेट करेंगे। यानी हम देखेंगे कि ये जो गैप अप दिया है, क्या गैप अप को ये सस्टेन कर पा रहा है या नहीं कर पा रहा। जब यहाँ पे हम थोड़ा सा उसके लिए वेट करेंगे तो हम यहाँ पे क्या देखेंगे, ये जो गैप अप ओपन हुआ है, ये जो गैप के साथ ओपन हुआ है उसको सस्टेन नहीं कर पा रहा और गैप अप ओपन होने के साथ ही यहाँ पे सेलर्स जो है वो काफ़ी ज़्यादा स्ट्रांग दिख रहे हैं और सेलर्स काफ़ी ज़्यादा हावी हो गए और at the same time buyers जो है वहाँ यहाँ पे काफ़ी हद तक कमज़ोर हो गए हैं। तो जब हमने देखा कि बायर्स कमज़ोर हो गए और सेलर्स स्ट्रांग हो गए, तो क्या यहाँ पे हम बाय साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करेंगे? नहीं करेंगे। यहाँ पे हम क्या करेंगे, बाइंग को अवॉइड करेंगे, यानी यहाँ पे जो हम बाई साइड की तरफ पोजीशंस ले सकते थे उसको यहाँ पे हम अवॉइड करेंगे। ये हमने प्राइस एक्शन के बेसिस पे सीख लिया। अब यहाँ पे हम कैंडल के क्लोजिंग का भी वेट कर सकते हैं, लेकिन यहाँ पे हम डेली चार्ट का इस्तेमाल करें। कई बार हम कैंडल के क्लोजिंग का वेट करते हैं तो हमें मेजर ब्रेकआउट मिस हो जाता है, इसलिए हम इसके बीच में ही एंट्री करने की कोशिश करते हैं, लेकिन इस केस में एंट्री नहीं करेंगे क्योंकि प्राइस एक्शन हमें इस तरह का पोजीशंस लेने के लिए अलाउ नहीं कर रहा, क्योंकि यहाँ पे हमें कंफर्मेशन नहीं मिला है कि इसके ऊपर बायर्स ने इंटरेस्टेड दिखाया या नहीं दिखाया। जब हमने प्राइस एक्शन को फॉलो किया, देखा कि इसके ऊपर बायर्स इंटरेस्टेड नहीं है, इसलिए यहाँ पे हम ट्रेड नहीं करेंगे। तो यही सारा पैटर्न आपको आगे भी देखना है। जब भी इस तरह का पैटर्न आपको देखने को मिले और सेम चीज आपको रिपीट होता हुआ दिखे तो यहाँ पे आपको TRAP में नहीं फंसना है और आपको बाइंग अवॉइड करना है। तो उम्मीद करते हैं ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। आगे बढ़ने से पहले यहाँ पे मैं आपको एक इन्फॉर्मेशन शेयर करना चाहूँगा। अगर आप स्मॉल केस के फुल फीचर को फ्री में यूज करना चाहते हैं तो आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं, कैसे वो मैं आपको बताऊंगा। लेकिन उससे पहले अगर आप इसके प्रीमियम फीचर को यूज़ करना चाहते हैं तो उसके लिए आपको चार्जेस पे करना पड़ता है। फ्री में आप स्मॉल केस के प्रीमियम फीचर को यूज़ नहीं कर सकते हैं। और यहाँ पे आपके हिसाब से सारा कुछ का पोर्टफोलियो बना रहता है। अगर आप जिस भी सेक्टर में इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं, जैसे इलेक्ट्रिक स्पेस में करना चाहते हैं, डिविडेंड STOCKS में करना चाहते हैं, इक्विटी गोल्ड में एक साथ करना चाहते हैं बैलेंस करके, तो उस तरह का आपको मिल जाएगा। रूरल डिमांड किस किस का इंक्रीज हो रहा है उस हिसाब से आप यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं तो कर सकते हैं। लेकिन इसके प्रीमियम सर्विस को अगर आप यूज करना चाहते हैं तो उसके लिए पेमेंट करना पड़ता है। जैसे यहाँ पे मैं आपको एग्जांपल बताना चाहूँगा, अगर हम इलेक्ट्रिक मोबिलिटी की बात कर ले तो यहाँ पे आप STOCKS वेटेज पे जाएंगे तो आपको फ्री में ये सारा STOCKS नहीं बताया जाएगा कौन से STOCKS में कितना इन्वेस्टमेंट किया गया, कितना परसेंट का इन्वेस्टमेंट है, वो भी आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं और देख सकते हैं कि जो जो STOCKS में हमें इन्वेस्टमेंट करना था वो है या नहीं है। तो एक साथ आपको यहाँ पे पूरा पोर्टफोलियो बना के दे दिया जाता है और वहाँ पे आप आसानी से इन्वेस्टमेंट कर सकते हैं।
और इसके पूरे के पूरे प्रीमियम फीचर को फ्री में यूज कर सकते हैं। अब फ्री में कैसे यूज कर सकते हैं, चलिए देखते हैं। तो इसके लिए आपको धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन करना होगा। अगर आप धन में ट्रेडिंग और Demat account ओपन करते हैं तो आप स्मॉल केस के प्रीमियम फीचर को आसानी से यूज कर सकते हैं बिल्कुल फ्री में। उसके लिए आपको कोई चार्जेस पे करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। अगर आपका ट्रेडिंग और Demat account पहले से धन में है तो आप उस फीचर को आसानी से यूज़ कर सकते हैं। नहीं है तो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक मिल जाएगा, उस लिंक पे क्लिक करके आप फ्री में धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन कर सकते हैं और इसके साथ साथ फ्री में आप बहुत सारे सर्विसेज को यूज़ कर सकते हैं स्मॉल केस का। और इसमें ट्रेडिंग और Demat account ओपन करने के लिए कोई चार्जेस पे करना नहीं पड़ता है, तो आप फ्री ऑफ कॉस्ट सब कुछ को यूज़ कर सकते हैं। बस आपको धन में अपना ट्रेडिंग और Demat account ओपन करना होगा। तो अगर आप इंटरेस्टेड हैं स्मॉल केस के फीचर को यूज करने के लिए तो धन में ट्रेडिंग अकाउंट ओपन करके उसके प्रीमियम फीचर को फ्री में आप इस्तेमाल कर सकते हैं। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। तो यहाँ पे अब हम दूसरे एग्जाम्पल पे आते हैं। हमने प्रीवियस एग्जाम्पल में क्या देखा था कि हमें मॉर्निंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न का फॉर्मेशन दिखा था, जिसके बेसिस पे हम जनरली बाई साइड की तरफ इनिशिएट करते हैं पोजीशंस, लेकिन वहां पे हम बाई साइड की तरफ नहीं जाएंगे प्राइस एक्शन को देखते हुए, और वहां पे हमें कंफर्मेशन भी नहीं मिला था। तो यहाँ पे भी हम एक और एग्जाम्पल देखते हैं। तो यहाँ पे अगर आप एग्जाम्पल देखें तो देख सकते हैं प्राइस आपका नीचे से ऊपर गया है और आपका एक रेसिस्टेंस लेवल का यहाँ पे फॉर्मेशन हुआ है, और उसी के आसपास क्या किया है, उसी के आसपास यहाँ पे आपका evening star candlestick pattern का यहाँ पे हमें फॉर्मेशन दिखा। ये तीन कैंडलस्टिक मिलके आपका इवनिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न बनाया है और आपका इवनिंग स्टार कैंडलस्टिक पैटर्न हमें निगेटिव हिंट और इंडिकेशंस देता है। ये हमें सेल साइड की तरफ जाने के लिए इनकरेज करता है, हमें बताता है कि आपको इसके बाद सेल साइड की तरफ जाना चाहिए। तो यहाँ पे हम जनरली क्या करते हैं, इसके हाई को मार्क कर लेते हैं जो कि हमारा एसएल के रूप में काम करता है, और इसके लोएस्ट पॉइंट को मार्क कर लेते हैं। और जैसे ही प्राइस लोएस्ट पॉइंट के नीचे आता है मैक्सिमम लोग क्या करते हैं, सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट कर लेते हैं। लेकिन आपको इस तरह के जल्दबाजी में ट्रेड नहीं करना, क्योंकि ऐसा जल्दबाजी करेंगे, देख सकते हैं प्राइस इसके नीचे आया और जैसे आप सेल साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करोगे प्राइस ऊपर गया और यहाँ पे आपका क्या हो जाएगा, एसएल हिट हो जाएगा और अल्टीमेटली आप क्या हो जाएंगे, आपका ट्रेड लॉस में चला जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या वेट करना पड़ेगा, कंफर्मेशन के लिए हमें वेट करना पड़ेगा। हमें मार्केट में कभी भी जल्दबाजी नहीं करना है। कंफर्मेशन के चक्कर में कई बार आपका अपॉर्चुनिटी मिस हो जाएगा। अपॉर्चुनिटी मिस होता है तो होने दीजिए, लेकिन विदाउट कंफर्मेशन हम ट्रेड नहीं लेंगे, क्योंकि विदाउट कंफर्मेशन ट्रेड लेंगे तो इस तरह के कई सारे TRAP में आप फंस सकते हैं। तो ये सब टाइम होता है जहाँ पे हम अपना सेल पोजीशंस को अवॉइड करना होता है। तो यहाँ पे हम सेल पोजीशंस को कैसे अवॉइड कर सकते हैं, देखिए प्राइस आपका ऊपर से नीचे साइड की तरफ आ रहा है और इसके लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक भी किया है, लेकिन हमें यहाँ पे देखना पड़ेगा कि लोएस्ट पॉइंट को ब्रेक किया है उसके नीचे सेलर्स अवेलेबल है या नहीं है, उसके नीचे सेलिंग मोमेंटम आ रहा है या नहीं आ रहा। उसके नीचे अगर सेलिंग मोमेंटम नहीं आ रहा, उसके नीचे सेलर्स एक्टिव नहीं है, तो that means to उसके नीचे प्राइस जाने वाला नहीं है। ये हमारे लिए क्या बिछाया गया, ये हमारे लिए TRAP बिछाया गया है सेलर्स के लिए। जैसे आप सेल करोगे आप यहाँ पे जाल में फंस जाओगे और अल्टीमेटली आपको यहाँ पे अच्छा खासा लॉस उठाना पड़ जाएगा। तो यहाँ पे आपको क्या करना, इस तरीके के TRAP से आपको बचना है। तो यहाँ पे इसलिए हमने यहाँ पे क्या देखा कि इसके लो को ब्रेक करके नीचे आया, लेकिन फर्दर कोई सेलर्स यहाँ पे इंटरेस्टेड नहीं दिखे हैं। एज ए रिजल्ट मुझे यहाँ पे अच्छा खासा नुकसान उठाना पड़ जाएगा अगर हम सेल साइड की तरफ जाएंगे तो। इसलिए हमने कंफर्मेशन के लिए वेट किया और जैसे हमने कंफर्मेशन के लिए वेट किया, हमने क्या देखा कि यहाँ से जो बायर्स हैं वो थोड़े बहुत एक्टिव हो चुके हैं, बायर्स अपना डोमिनेंस दिखा रहे हैं और एज ए रिजल्ट प्राइस यहाँ से ऊपर जाना स्टार्ट कर दिया। और जैसे हमने देखा कि नीचे में आपका लॉन्ग टेल कैंडल में बना है, हमने कैंडलस्टिक के ऊपर बहुत सारे वीडियो बनाए जिसमें आपको बताया था कि जब भी आपका इस तरह का कैंडलस्टिक का फॉर्मेशन हो तो आपको यहाँ पे क्या करना है, आपको यहाँ पे बाई साइड की तरफ पोजीशंस इनिशिएट करना, या नहीं तो सेल साइड की तरफ जो भी पोजीशंस ले रहे हैं उसको यहाँ पे आपको अवॉइड करना है। तो कैंडलस्टिक के जरिए भी यहाँ पे हम समझ सकते हैं कि ये कैंडलस्टिक फॉर्म होने के बाद हम क्या करेंगे, यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस को अवॉइड कर देंगे। और यहाँ पे हम जो चार्ट यूज़ करें वो 30 मिनट का चार्ट यूज़ करें। तो यहाँ पे मैंने आपको बताया भी था कि आप कोई भी टाइम फ्रेम का चार्ट इस्तेमाल कर सकते हैं जिसमें आप ट्रेड करते हैं। तो मैंने पहले एग्जांपल में डेली चार्ट लिया था और दूसरे एग्जांपल पे यहाँ पे हमने 30 मिनट का चार्ट लिया और देखिए प्राइस आपका ऊपर जाके एसएल हिट किया। तो यहाँ पे हम सेल साइड की तरफ पोजीशंस को अवॉइड करके इस लॉस को भी हम काफ़ी हद तक अवॉइड कर सकते हैं। इसलिए मार्केट में आपको कभी-कभी ऐसा टाइम आता है जहाँ पे हमें सेल साइड की तरफ पोजीशंस को अवॉइड करना और एट द सेम टाइम कई बार ऐसा मौका आता है जहां पे हमें बाई साइड की तरफ जो ट्रेड लेना उसको हमें अवॉइड करना है। ये चीज़ अगर आप अवॉइड करेंगे तो आपका ट्रेड का एक्यूरेसी लेवल इंक्रीज होगा और अल्टीमेटली आप अच्छे खासे प्रॉफिट में रहेंगे। सो उम्मीद करते हैं कि आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आ गया होगा। काफ़ी सिंपल सा कॉन्सेप्ट था, कोई कॉम्प्लिकेशंस नहीं था और एग्जाम्पल भी काफ़ी सिंपल सा था। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया प्लीज़ वीडियो को लाइक करके हमें इंकरेज कीजिए। चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब भी कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन दबाना ना भूलें ताकि जब भी हम अपना अगला वीडियो बनाएं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच जाए और आप वीडियो को मिस ना करें। सो दैट्स ऑल फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद।